हेलो दोस्तों, Pardesi Flight यूट्यूब चैनल पर आप सभी का welcome है। दोस्तों, फ्लाइट और ट्रेवल्स को लेकर कुछ अहम अपडेट है, उस पर बात करेंगे। सऊदी अरब को लेकर अभी क्या कुछ ताज़ा अपडेट है, इसके अलावा दोस्तों Covaxin को लेकर भारत सरकार की तरफ से बयान आया है, उस पर बात करूंगा। साथ में दोस्तों, जो लोग इंडिया से सऊदी अरब जा रहे हैं वाया दुबई होकर, वो कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स अपने साथ में रखें जिसकी वजह से उनको एयरपोर्ट पर कोई परेशानी ना हो, इन सब पर बात करूंगा दोस्तों। लेकिन उससे पहले आप सबसे एक छोटी सी अपील, अगर आप ऐसे ही हेल्पफुल वीडियो चाहते हैं तो अभी आप Pardesi Flight यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें। हमारा वीडियो अगर आपको पसंद आ रहा हो तो वीडियो लाइक जरूर करें। सबसे पहले दोस्तों बात करते हैं सऊदी अरब को लेकर। तो सऊदी अरब के सुरक्षा बलों और अल जवाजात के संयुक्त कार्रवाई में 16,550 लोगों को गिरफ्तार किया गया है विभिन्न कानूनों के उल्लंघन के जुर्म में। जो गिरफ्तारी हुई है वो रेजिडेंसी कानूनों के उल्लंघन के जुर्म में 7318 लोगों की हुई है। इसके अलावा जिन्होंने बॉर्डर कानूनों का उल्लंघन किया उनकी संख्या 7190 है। साथ में जिन्होंने लेबर कानूनों का उल्लंघन किया उनकी संख्या 2042 है। तो इतने लोगों को गिरफ्तार किया गया पिछले एक हफ्ते में, यानी 7 अक्टूबर से 13 अक्टूबर के दरमियान 16,550 लोगों को गिरफ्तार किया गया है सऊदी के सुरक्षा बलों के द्वारा। गिरफ्तार होने वालों में अधिकतर लोग यमन के और इथोपिया के लोग हैं। यमन के 50% लोग हैं। इसके अलावा 46% लोग इथोपिया के हैं और 4% लोग अन्य देशों के नागरिक हैं। सऊदी अरब में बॉर्डर कानूनों का उल्लंघन करने वालों के लिए या उनको श्रेय देने वालों के लिए, उनकी सहायता करने वालों के लिए बहुत ही सख्त कानून बना हुआ है। ऐसे लोगों को 15 साल की अधिकतम जेल की सज़ा हो सकती है और साथ में ही 1 मिलियन सऊदी रियाल का जुर्माना भी लगाया जा सकता है ऐसे लोगों के ऊपर जो इस तरह के काम करते हैं या ऐसे लोगों को श्रेय देते हैं, उनकी सहायता करते हैं, उनकी मदद करते हैं। अगली अपडेट भी सऊदी अरब की तरफ से ही है दोस्तों। तो आज 17 अक्टूबर से सऊदी अरब में कोरोना से संबंधित तमाम तर बंदिशें, पाबंदियां खत्म हो रही हैं। मास्क को लेकर, इसके अलावा सोशल डिस्टेंसिंग को लेकर, तो ये सारी पाबंदियां आज से खत्म हो रही हैं। 17 अक्टूबर से ये लागू हो गया है। मास्क की अनिवार्यता, इसके अलावा सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करना, ये सारी चीज़ें अब खत्म हो रही हैं। फुल कैपेसिटी के साथ में लोग अलाउ होंगे सिनेमा में, इसके अलावा रेस्टोरेंट में, सुपरमार्केट में, पब्लिक प्लेस में, पब्लिक ट्रांसपोर्ट पर, गवर्नमेंट ऑफिस में, प्राइवेट ऑफिस में। तो इन तमाम तर जगहों पर अब फुल कैपेसिटी के साथ में लोग अलाउड रहेंगे। साथ में सोशल डिस्टेंसिंग और मास्क को लेकर जो अनिवार्यता थी उसको भी आज 17 अक्टूबर से ख़त्म कर दिया गया है। इसके अलावा दोस्तों काबा शरीफ में जो आसपास जो बैरियर लगा हुआ था उसको भी हटा लिया गया है। इसके अलावा जो सोशल डिस्टेंसिंग के लिए स्टिकर लगे हुए थे उस स्टिकर को भी अब हटा लिया गया है। तो आज से कोरोना से संबंधित बंदिशें खत्म हो गई हैं। फुल कैपेसिटी के साथ में लोग अलाउड किए जाएंगे आज 17 अक्टूबर 2021 से। उम्मीद करते हैं दोस्तों, जब सऊदी हुकूमत ने इतना कुछ किया है, तमाम तरह की बंदिशें, पाबंदियां हटा ली है, तो निश्चित तौर पर फ्लाइट से भी जल्द ही पाबंदी हटा लेगी और डायरेक्ट ट्रेवल करने के लिए परमिशन उन लोगों को देगी जो लोग होम कंट्री में वैक्सीनेटेड है। बहरहाल हम सबको सऊदी के हुकूमत के फैसले का इंतजार है। बढ़ते हैं अगली अपडेट की तरफ दोस्तों। जो लोग इंडिया से इस समय सऊदी अरब जा रहे हैं वाया दुबई होकर, तो कुछ लोगों को एयरपोर्ट पर दिक्कतें हो रही है इंडिया के एयरपोर्ट पर, तो अभी कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स आप अपने साथ में रखेंगे जिसकी वजह से आपको एयरपोर्ट पर दिक्कतों का सामना ना करना पड़े, क्योंकि कई बार होता है कि इनकम्प्लीट डॉक्यूमेंट्स की वजह से एयरपोर्ट पर लोग फंसते हैं और कई बार लोग वापस भी हो जाते हैं। तो बहरहाल जो डॉक्यूमेंट्स आपके पास होने चाहिए, पहली बात आपके पास वैलिड वीज़ा होना चाहिए दुबई का, एक महीने का टूरिस्ट वीज़ा आपके पास होना चाहिए, उसके साथ में ही इंश्योरेंस भी होना चाहिए। इसके अलावा टिकट आपके पास होना चाहिए और रिटर्न टिकट भी होना चाहिए। इंडिया से आप दुबई के लिए आपके पास टिकट होना चाहिए और दुबई से इंडिया के लिए वापसी का भी टिकट होना चाहिए, क्योंकि आप टूरिस्ट वीज़ा पर दुबई जा रहे हैं और टूरिस्ट वीज़ा पर जाने के लिए रिटर्न टिकट जरूरी होता है, तो रिटर्न टिकट भी आप अपने पास रखेंगे। साथ में अगर आपका पासपोर्ट ईसीआर है, यानी इमिग्रेशन चेक रिक्वायर्ड वाला पासपोर्ट है आपके पास, आपका पासपोर्ट ईसीएनआर नहीं है, तो आपको ओके टू बोर्ड भी कराना होगा। इसके अलावा 48 घंटे के अंदर का पीसीआर टेस्ट की निगेटिव रिपोर्ट आपके पास होनी चाहिए जिस पर क्यूआर कोड होना चाहिए और आईसीए का अराइवल रजिस्ट्रेशन भी आपके पास होना चाहिए, जो क्यूआर कोड आपको मेल पर मिलता है वो भी आपके पास होना चाहिए और 6 घंटे के अंदर एयरपोर्ट पर रैपिड पीसीआर टेस्ट होता है वो भी आपके पास होना चाहिए। तो इन तमाम तर चीज़ों का आप ध्यान रखेंगे। इसके अलावा जब आप इंडिया से दुबई जा रहे हो, जब आप इंडिया के किसी एयरपोर्ट पर पहुंचे, चाहे लखनऊ, चाहे दिल्ली, चाहे मुंबई, तो आप सबसे पहले अपनी फ़्लाइट की टाइमिंग क्लियर करें कि फ़्लाइट लेट तो नहीं है, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि फ़्लाइट आपकी काफ़ी लेट होती है और आप रैपिड पीसीआर टेस्ट पहले करा लेते हैं जिसकी वजह से आपकी बोर्डिंग नहीं होती है। तो इस चीज़ का भी आपको ध्यान रखना है, आप पहले फ़्लाइट की टाइमिंग क्लियर कर लेंगे फिर आप रैपिड पीसीआर टेस्ट कराएंगे। साथ में अगर आपके पास होटल की बुकिंग है तब तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अगर आपके पास होटल की बुकिंग नहीं है, आप अपने किसी रिलेटिव के यहाँ, किसी दोस्त के यहाँ, किसी रिश्तेदार के यहाँ ठहरेंगे या और कहीं ठहरेंगे, तो उनकी आप आईडी मंगा लें, जो वहाँ की रेजिडेंसी आईडी है, जो रेजिडेंसी परमिट है, उसको आप मंगा लें एयरपोर्ट पर शो करने के लिए, क्योंकि कई बार एयरपोर्ट वाले मांग लेते हैं कि जिसके पास आप जा रहे हैं उनकी आईडी आप शो करिए, तो आईडी भी दिखाना पड़ सकता है। अगर आप आईडी नहीं मंगा सकते हैं तो कई बार कैश में भी देखते हैं कि आपके पास कुछ पैसे हैं कि नहीं है, तो अगर आप आईडी नहीं मंगाए हैं तो कम से कम एक हज़ार दिरहम आप अपने पास रखें इन सारी परेशानियों से बचने के लिए, क्योंकि इंडिया एयरपोर्ट पर कई बार ऐसा होता है कि इस तरह की इंक्वायरी हो जाती है जिसकी वजह से कुछ लोग बेचारे परेशान हो जाते हैं, कुछ लोगों को वापस भी कर दिया जाता है। तो आप अपने डॉक्यूमेंट्स को कंप्लीट रखें, सही तरीके से चीज़ों को जान लें, फिर आप ट्रेवल करें। अगली अपडेट दोस्तों Covaxin को लेकर है, तो WHO ने Covaxin को अभी तक मान्यता नहीं दी है, जिसकी वजह से जो भी लोग इंडिया में Covaxin लगवा चुके हैं वो लोग अभी विदेश की यात्रा नहीं कर पा रहे हैं। इस संबंध में WHO की एक मीटिंग हुई थी पाँच अक्टूबर को ही, जिसमें फैसला लिया गया था कि WHO आने वाले दिनों में एक और मीटिंग करेगा जिसमें यह फैसला लिया जाएगा कि Covaxin को मान्यता दी जाए या ना दी जाए। इस संबंध में अब भारत के विदेश सचिव हर्षवर्धन श्रृंगला ने मीडिया से बात करते हुए बताया है कि Covaxin को WHO बहुत जल्द मान्यता दे देगा, ऐसी बात सरकार की तरफ से कही गई है। भारत के विदेश सचिव हर्षवर्धन श्रृंगला ने मीडिया से बात करते हुए बताया कि Covaxin को WHO जल्द से जल्द मान्यता दे देगा। बहरहाल दोस्तों, हम सबको इंतजार है कि WHO कब मान्यता देता है, क्योंकि बहुत जल्द ही WHO की मीटिंग होने वाली है, फाइनल मीटिंग होने वाली है Covaxin के अप्रूवल को लेकर। बहरहाल दोस्तों, ये आज की कुछ अपडेट थी। आगे कोई और अपडेट होगी फ्लाइट और ट्रेवल्स को लेकर, कोई और ज़रूरी अपडेट होगी तो वो आप तक पहुंचाई जाएगी। इसके लिए आप Pardesi Flight यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप अपना ख्याल रखिए, खुश रहिए, गुड बाय।